दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल RealQuickAnalysis पर। चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की।
दुनिया भी बड़ी अजीब है साहब। समुद्र में छलांग लगाने के पहले हर आदमी तालाब में तैरना सीखता है, लेकिन शेयर मार्केट दुनिया का एकमात्र ऐसा महासागर है जिसमें लोग तैरना सीखे बगैर सीधा कूद पड़ते हैं। सबको यही लगता है कि आज ले लो और भाव बढ़े तो कल बेच दो। कितना सिंपल और आसान काम है ये। अगर पनघट की डगर इतनी ही आसान होती तो पूरी दुनिया आज शेयर मार्केट ही खेल रही होती। एनीवे दोस्तों, जब बात चली है तैरना सीखने की तो सवाल उठता है कि हर कोई आदमी एक निश्चित मूलधन लेकर मार्केट के मैदान में उतरता है, तो इस पैसे का निवेश कैसे किया जाए? इसके पहले कि हम चर्चा करें कि कैसे इस मूलधन का इस्तेमाल करना है, हम साफ करना चाहते हैं कि हम फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस और इंट्राडे ट्रेडिंग के सख्त खिलाफ हैं, क्योंकि ये दोनों ही पैसा बर्बाद करने के दो सबसे आसान तरीके हैं। यह बात और है कि आप किसी भी सयाने एफएनओ और इंट्राडे ट्रेडर को यह छोटी सी बात नहीं समझा सकते हैं, क्योंकि उन्हें यह बात समझाने की शक्ति केवल समय के पास होती है। तो चलिए, ट्रेडिंग की बात तो हो गई अलग। अब यदि आपके पास उदाहरण के लिए ग्यारह हजार रुपये का मूलधन है और आप सोच रहे हैं कि भाई इस पैसे से पैसा कैसे बनाया जाए, तो दोस्तों यदि आपकी जगह हम हो तो हम सबसे पहले हजार रुपये निकाल कर अलग रख देते हैं। ये हजार रुपये उन गोलियों के समान है जो मौका पड़ने पर बंदूक से फायर की जाएंगी। शेयर मार्केट में कौन सा मौका कब आएगा यह किसी को नहीं पता है, इसलिए हजार रुपये हम हमेशा रिजर्व में रखते हैं ताकि मौका पड़ने पर हमें पैसा तलाशना ना पड़े। अब सवाल उठता है कि इन बची हुई दस हजार की गोलियों को कैसे फायर किया जाए। तो दोस्तों, हमारा नियम यह है कि किसी भी समय हम पाँच प्रतिशत यानी कि पाँच सौ से अधिक किसी भी ETF अथवा शेयर पर खर्च नहीं करेंगे। मतलब इस प्रकार आपके पोर्टफोलियो में हमेशा बीस शेयर और ETFs रहेंगे। इससे पहले तो आपकी किसी भी एक शेयर पर रिस्क और निर्भरता कम हो जाएगी, साथ ही साथ बीस में से कोई ना कोई तो चलेगा। अब ऐसी फूटी किस्मत तो किसी की ही नहीं होगी कि बीस के बीस शेयर्स और ETF की लुटिया एक साथ डूब जाए। अब यदि दोस्तों हमें पाँच सौ रुपये में किसी कंपनी का शेयर लेना है तो हम पाँच सौ रुपये एक ही बार में खर्च नहीं करेंगे। ये पैसे नहीं हैं दोस्तों, गोलियां हैं, बुलेट्स हैं। इन्हें टारगेट यानी कि शेयर पर अकलमंदी से धीरे-धीरे फायर करना है।
तो हम क्या करेंगे, शुरुआत में 200 और फिर हर एक से दो प्रतिशत की गिरावट पर शेष रुपए 100-100 की तीन किस्तों में निवेश करेंगे। ऐसा करने से पहले तो हमारी औसतन कीमत कम हो जाएगी और जब शेयर पलटी मार के ऊपर की ओर चलेगा तो आपको ज़्यादा लाभ होगा। अब मान लो अगले महीने फिर आपके पास बचत के ग्यारह हजार निवेश करने के लिए आ गए, तो फिर आपको 500 ही एक कंपनी में लगाने हैं। लेकिन इस बार चूंकि आपके पास यह कंपनी पहले से ही है, इसलिए आप चाहें तो डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, सौ, सौ की चार किस्तों में अथवा दो सौ, दो सौ, सौ की तीन किस्तों में हर गिरावट पर उस शेयर अथवा ETF को खरीद सकते हैं। यह जो किस्तों का अनुपात हमने बताया है वह कोई पत्थर की लकीर नहीं है दोस्तों, मतलब मौके के अनुसार आप इसे तोड़ मरोड़ सकते हैं। अगर अचानक से अच्छी कंपनी के शेयर में भारी गिरावट दिखी तो ढाई सौ ढाई सौ की दो किस्तों में भी पैसा डाला जा सकता है। मुद्दे की बात सिर्फ यह है कि हम किस्तों में माल खरीदते हैं। अब किस्त का आकार कैसा होगा यह मौके पर निर्भर करेगा। लेकिन एक नियम जिसे हम कभी नहीं तोड़ते वह यह है कि हम लालच में आकर कितने ही आकर्षक और सस्ते भाव पर किसी भी शेयर को भर भर के पूरा का पूरा दस हजार में कभी नहीं खरीदते हैं। भले ही चाहे वह शेयर एक बार खरीदने के बाद अगले ही पल रॉकेट बन जाए। आप ही बताएं, क्या आप पूरी की पूरी बुलेट्स किसी एक टारगेट पर एक ही बार में फायर करना पसंद करेंगे? शेयर बस की तरह होते हैं, एक गई दूसरी आएगी, एक बस ही तो छूटी है, कौन सा हमारी किस्मत फूट गई। कहने का मतलब यह है कि मार्केट में संयम रखें और धैर्य से काम लें, पैसा अपने आप बनेगा। दोस्तों, यदि आप किस्तों के सिद्धांत का शेयर मार्केट में पालन करें तो लिख कर रख लीजिए, आप दिन में खुश रहेंगे और रात में चैन से सोएंगे। नहीं तो वही होगा, नाच ना आवे आंगन टेढ़ा की तरह जिंदगी भर शेयर मार्केट को गालियां देकर निकाल देंगे। अब यदि आपके दिल और दिमाग में कोई डाउट हो तो आप हमारे Telegram channel ETF knowledge show को तुरंत सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए। हम वहां पर आपके हर सवाल का जवाब देने की भरपूर कोशिश करते रहेंगे।
तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको हमारा आज का टॉपिक पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thank you for watching this video friends.